ओ चाचा जी, काहे चुप चुप के मुस्कुरा रहे हो? का बात हो गई? अच्छा समझ गए हम, आपकी अभी डॉक्टर जी से बात हो रही थी ना? <laughs> ओ तो ये बात है, अब हमको पता चला। आप इसलिए डॉक्टर जी से बात कर रहे थे ना कि अगर आप शादी में जाओगे तो मिठाइयाँ खा सकते हो कि नहीं? तो फिर क्या कहा डॉक्टर जी ने, खा सकते हो का? <laughs> क्या चाचा जी, आप भी ना मिठाई खाने के चक्कर में इतना बड़ा कदम उठा लिया। <laughs> हमारा कहने का मतलब है, आपको तो पता है चाची जी को बिल्कुल पसंद नहीं है कि आप मिठाई खाओ, आपकी तबीयत खराब हो जाता है, शुगर लेवल बढ़ जाता है, फिर काहे खाते हो ये सब? मत खाया कीजिए। और चाची जो भी कहती है उनकी बात सुन लिया कीजिए। अच्छा हम चलते हैं, जय राम की।